नमस्कार दोस्तों, आज 12 अगस्त है और आज के the Hindu में क्या और क्यों पढ़ें इसे लेके हम फिर से हाजिर हैं। आज जो सबसे पहली न्यूज़ है वो सबसे बहुत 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 बेहतर न्यूज़ है। मतलब अभी तक के इतिहास में, नज़दीक के इतिहास में इससे बड़ी न्यूज़ नहीं आई है, है ना। आपको लगता होगा कि ऐसा मैंने क्यों कह रहा हूँ। ये बहुत बड़ा जो हमारे ऊपर एक तमगा लगा था कि हम गुलामी के चिन्हों को नहीं उठा के फेंकते हैं, ये एक तमगा हट सकता है यदि ये पास हो जाता है बिल और ये बन जाते हैं कानून। तो 1860 में आईपीसी बना था, इंडियन पिनल कोड। 1873 में क्रिमिनल प्रोसीजर कोड बना था और हम तब से उसे ढोए आ रहे हैं, उसी के मतलब जो धाराएँ हैं उसी के तहत सजा देते आ रहे हैं, है ना। इस पे कोई बदलाव नहीं आया है और अब जाके सरकार इसे पूरी तरीके से बदल रही है, है ना। तो इसी पे चर्चा करते हैं थोड़ा सा। इंडियन पिनल कोड, जिसे हम भारतीय दंड संहिता के नाम से जानते थे, the Indian evidence act, भारतीय साक्ष्य अधिनियम, और code of criminal procedure CrPC के नाम से जानते थे। ये तीनों बदल जाएँगे और तीनों जो क्या बदलेंगे, ये बदलेगा भारतीय न्याय संहिता जो इंडियन पिनल कोड है, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता बीएनएसएस बिल 2023 एंड भारतीय साक्ष्य बिल 2023। ये तीन इसकी जगह लेंगे, है ना। ये तीनों इसकी जगह लेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट है, आप तैयारी कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें कुछ प्रावधान भी जोड़े गए हैं, जैसे 124 ए जो राजद्रोह का कानून था उसे हटा दिया गया है अलग से। अब इसमें 150 एक जो सेक्शन है 150 शामिल किया गया, उसमें लगभग प्रावधान उसी तरीके से किए गए हैं। बच्चियों के मामले में यदि बच्चियों का बलात्कार किया जाता है और मॉब लिंचिंग के मामले में सजा को बढ़ाकर मृत्यु दंड तक कर दिया गया है, है ना, इस तरीके की चीजें। उसके बाद एक बहुत बड़ा बदलाव ये है कि यदि क्षमादान की शक्ति है, जैसे राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति होती है, तो वो राष्ट्रपति जो है वो लघुकरण कर सकता है, पूरी तरीके से क्षमा नहीं कर सकता है। जैसे किसी को मृत्युदंड प्राप्त हुआ है तो उसे आजीवन कारावास में बदला जा सकता है। आजीवन कारावास हुआ है तो उसे 10 वर्ष तक कारावास, 14 साल तक कारावास हुआ है तो उसे 7 साल तक कारावास किया जा सकता है, लेकिन सीधे सीधे माफ नहीं किया जा सकता है। ये प्रावधान भी किए गए हैं। अभी बहुत सारी चीज़ें निकलेंगी और आप इस पे एकदम से ध्यान रखिएगा, इस पे बनाए रखिएगा नज़र, है ना। यहाँ पे Tamil Nadu CM object to Hindi name of bill, Tamil Nadu ने ऐसा कहा है कि मतलब हिंदी नाम रखा गया है तो ठीक है, वो विरोध तो होता ही होता है, लेकिन ये बहुत बड़ा कदम है, एक तरीके से एक ईरा ख़त्म करने की बात है, एक युग ख़त्म करने की बात है। और ये ज़रूर आप मतलब इसको रखिएगा, थोड़ा ध्यान में रखिएगा, ये बहुत महत्वपूर्ण है।
तीनों बिल। और एक चीज और भी यहाँ पे ध्यान रखिएगा, पूर्व, पूर्ववर्ती न्याय है ना, इसमें एक टर्म्स आता है, जब हम जजमेंट करते हैं, जब निर्णय सुनाते हैं तो कौन सा कानून लागू होगा, ये भी महत्वपूर्ण है। ऐसा नहीं कि इंडियन पेनल कोड तुरंत खत्म कर दिया जाएगा, भी बहुत सारे केस जो चल रहे हैं वो उसी के अकॉर्डिंग चलेंगे। अब जो नए केस बनेंगे वो इनके अकॉर्डिंग बनेंगे, ये भी ध्यान रखना है आपको। ये नहीं कि खत्म हो गया तो अब उसके अनुसार कानून ही नहीं है, मतलब उसके तहत 302 में सजा थी, अब तो वो कानून ही नहीं रहा तो हम जो जेल में बंद है वो छूट जाएँगे, ऐसा कुछ नहीं है। जिनका जब ये पास होगा उसके दिन से पहले तक जितने भी पुराने कानून हैं वही लागू हो रहेंगे। जब यह कानून बन जाएगा, नोटिफिकेशन जारी हो जाएगी, है ना, गैजेट में प्रकाशित हो जाएगा, उस दिन के बाद से जो कानून, मतलब उस दिन के बाद से जो अपराध होगा वो इनके तहत चलाया जाएगा। ये चीजें ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट था पहला, बहुत अच्छे से पढ़ लीजिएगा। इसके बाद जो अगली न्यूज हमें पढ़नी है वो पेज नंबर सिक्स पे है ना, पेज नंबर सिक्स पे है, एक छोटी सी न्यूज है, MBBS courses in Hindi Uttarakhand from this month. अब जो मेडिकल का कोर्स है वो हिंदी में चलेगा, है ना, जो डॉक्टर के लिए पढ़ते हैं हम एमबीबीएस कोर्सेज, वो हिंदी में कराया जाएगा। मध्य प्रदेश पहले ही कर चुका है ये। तो आप ये समझिए कि bachelor of medicine, bachelor of surgeon होता है ये इसका अर्थ, ठीक है, एमबीबीएस का। और ये समझिए कि हिंदी में करना बहुत अच्छी बात है, लेकिन हिंदी में अनुवाद कौन करेगा, किस तरीके की टीम है, जबकि अभी तक अनुवाद की कोई टीम भारत में बहुत अच्छी नहीं है। इस तरीके की चीज़ें आएँगी। खैर इसके लिए मतलब बधाई का पात्र है कि यदि इस तरीके की करना चाहते हैं तो वो करें, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद आगे है पेज नंबर एट पे, Luna 25 will not affect Chandrayaan, Russian space agency. Chandrayaan को 14 जुलाई को छोड़ा गया था, यह 23 अगस्त को जो चाँद है उसके साउथ पोल में सॉफ्ट लैंडिंग करेगा। लूना 25 11 अगस्त को छोड़ा गया है, 11 अगस्त को छोड़ा गया है, वह भी 23, 23 ऑफ अगस्त को चाँद की, चाँद के जो दक्षिण ध्रुव है उस पर सॉफ्ट लैंडिंग करेगा। अब यहाँ पे दोनों है कि दोनों अधि एक ही जगह लैंडिंग कर रहे हैं तो दोनों टकराने की, लेकिन रशियन स्पेस एजेंसी ने कहा है कि इनका कोई इफेक्ट नहीं, कोई प्रभाव नहीं है, दोनों अलग-अलग चीजें हैं तो ये दोनों वो होगा। तो आप एक बार लूना 25 देख लीजिएगा और फिर से चंद्रयान एक बार देख लीजिएगा। अभी 23 अगस्त आने वाला है, फिर हम देखते हैं कि क्या होता है। इसके बाद जो अगली न्यूज़ है, India needs new economic policy. आप देख लीजिएगा कि किस इकोनॉमिक पॉलिसी की बात कर रहे हैं सुब्रमण्यम स्वामी, तो ये आपको थोड़ा देखना है। इसके बाद हमें जो पढ़ना है centre defence use of Vasudhaiva Kutumbakam G twenty logo, ठीक है, पेज नंबर 14 पे, पेज नंबर 14 पे है सेंटर डिफेंस है आ, कि आ, पेज नंबर 14, 14 पे centre defence use of Vasudhaiva Kutumbakam G twenty logo as China object. China object इसलिए किया था कि जो अंग्रेजी भाषा का प्रयोग किया जा रहा है वहां पे संस्कृत भाषा का क्यों प्रयोग किया जा रहा है, तो ये सिर्फ और सिर्फ नौटंकी थी चाइना की, नहीं पढ़ेंगे तो भी चलेगा, लेकिन आप थोड़ा सा देख लीजिएगा, है ना। इसके बाद जो हमें पढ़ना है वो पेज नंबर 15 पे है और June industrial growth slow to 3.7%, ये ध्यान रखिएगा। इंडस्ट्रियल ग्रोथ जो है वो नीचे गिरा है, 3.7% रहा है, तो ये आपको ध्यान में रखना है, इसको पढ़ना है। दोस्तों आज यदि पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कमेंट शेयर जरूर करिएगा, है ना। आज के लिए इतना ही है, फिर कल मिलते हैं क्या और क्यों पढ़ें के साथ। धन्यवाद।